जलूल अपन के एक रहबर लीडर ने एलान फरमाया था कि वो पाकिस्तान के तारीख के बारे में कुछ करेंगे कुछ याद है क्या फरमाया था ओओ अपने रहबर को एक बात करें तो याद रखू ना अब तो वो बात हैगी के रहजनों से तो भाग निकला मैं रहबरों ने अब आके घेरा है ओ यार मुझे कुछ कुछ याद पढ़ता है गा के नई तारीख रकम करने की बात की थी अरे बावले तारीख रकम करने के लिए तो एक राकम लहुरूफ की और बहुत बड़ी रकम की जरूरत होती है वो कहां से आवेगी ओ यार क्या बोलता तू सब को पता है के अभी कुछ ही दिन पहले आई एम एफ के पास से तारीख सास रकम आई हैगी ये और बात हैगी कि किसी को पता नहीं कई कहां उदर चीन भी तारीखी मुहाइदे रकम कर रिया है गा और अभी अपन के वजीर आजम जर्मनी जा रहे हैंगे कसम से कमाल है इतनी बड़ी बड़ी रखमें आ रही हैं और किसी को पता नहीं कहां जा रही हैं बस इतना पता है के आई भी वो गई भी वो खतम फसाना हो गया ओ बच्चू सिर्फ फसाना ही नहीं खतम हो गया मेरे भाई मिलते हैं ब्रेक के बाद देखते रही है जियो नियूज अरे बावले देखने के लिए रोशनी की जरूरत होती है ही यां बारा सोला गंटे की बिजली की लोड शेडिंग होती है अंधेरे में तारीक क्या खाक लिखी जावेगी ना जाने तू कैसे तारीक लिख पढ़ लेता है ओ यार बिलकुल इस माफिक जैसे चिमगादर तमाम हवाईचे जरूरी से रात में ही फारिख होती है की अपन की तारीक भी लिखी जा चुकी है की अजाज़त हो तो चन्द इक्तिपासाद पेश करूँ जी जी इर्शाद फरमाईए मगर अपना लगा भंदा तारीकी मरसिया ना पढ़ने लगना कि बिजली का बारान है गैस का फुकदान है नामन है नामान है महंगाई का तूफान है वगएरा वगएरा ओ जनाव तारीक में सुने रे अलफाद से डर्ज हैगा कि इतनी बड़ी काबीना की मिसाल किसी तारीख में नहीं है की और इतनी बड़ी काबीना की जीरो बरो बर कारकरदेगी की मिसाल रहती दुनिया तक नहीं मिलेगी गसम से मुझे लगता है कि तू दूसरी मिसाल ये देगा कि बिजली की शॉर्टेज को घड़ी की सुईयां आगे पीछे करके हल करने की मिसाल पूरी तारीख खंगालने फिर भी नहीं मिलेगी है ना प्रफ़ी नहीं मिलेगी है यूर्टेज करें पूर्टेज करें आगे ना